दोड़ी, बैनों, और प्यारे भाईयों, आपका इस सभा में बहुत-बहुत स्वागत, कैप्टन अमरिंदर सिंग जी, श्री नवजोग सिधू जी, श्री राजा बारिंग जी, श्री मती आशा कुमारी जी, श्री मनप्रीत बादर जी, श्री विजेंदर सिंगला जी श्री राना सोडी जी श्री गुर्प्रीत कंगर जी श्री हरीज चौबरी जी श्री लाल सिंग जी श्री राइंदर सिंग जी आप सब का भी इस सभा में बहुत-बहुत स्वागत तो बेनों और भाईयों सबसे पहले तो बोले इफ्ञान यार यहां आकर मुझे बहुत खुशी हुई मेरा करवाला पंजाबी है हर मुसीबता सामना उन्हाने मुस्कुरान देवे किता मैं पंजाबी आरी धरती ते पंजाबी कौम मुस्सलाम कर दियां पंजाबी कौम हर मुश्किल दा सामना डटके कर दियां ते सदा खुश रहके चर्डी कला विच देंदी है अब मैंने अपनी पंजाबी सुआफ कर दी पूरा भासन इंदी में दूरी सुना है कल प्रदान मंत्री जी आये थे और सुना है कि इसी मैदान में उनकी मीटिंग लगी और ये भी सुना कि उनके जूटों के सिलसिला के सिलसिले का जवाब भटिंडा के आस्मानों ने दे दिया क्योंकि चाहे अन्भी हो तुफान हो चाहे मौसम क्लावडी हो लेकिन इनकी सच्चाई अब देश की जनता के रेडार पर आचुकी है आपके सामने तमाम प्रचार करते हैं जूट कहते हैं बड़ी बड़ी बाते करते हैं बड़े बड़े वादे करते हैं अगर आप इनका प्रचार सुने और माने आपको लगेगा कि इस देश में सतर सालों से कोई विकास नहीं हुआ कि सिरफ पाथ सालों में सारा विकास हो चुका लेकिन आप भटिंडा के वासी हैं भटिंडा सबसे बड़ा मिसाल है कि सतर सालों में इस देश का कितना विकास हुआ ये उद्योगों का केंडर है फर्टिलाइजर, सिमेन, हर्मल पावर, टेक्स्टाइल का केंडर है कपास और गेहूं की सबसे बड़ी मार्केट है दूद उच्पादन का केंडर है आर्मी की कंटून्वेंट है यहाँ और यह सारा विकास इन से पहले हुआ शायद इनका खुद का रेडार सबसे पहले अपने वचनों पे होना चाहिए 2014 में इन्होंने आप से कहा कि 15 लाख रुपे आपके खातों में डालेंगे किसी के खाते में 15 लाख रुपे आए आए? नहीं आए कहा था कि किसानों की आए दुगनी होगी कहा था कि महंगाई को घटाएंगे क्या महंगाई घटी? आपको कहा था कि नौ जवानों के लिए हर साल 2 क्रोर रोजगार बनाए जाएंगे क्या बने? नहीं बने बेनोर भाईयों इनके शासन में 5 क्रोर रोजगार घटे इनकी नोट बंदी की एक नीती से 50 लाख रोजगार घटे इनके शासन में 24 लाख सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं ना आपको 15 लाख रुपे मिले ना किसानों की आम बनी दबनी हुई ना किसी के लिए रोजगार बना बलकि देश भर में गूंते हुए जो किसान मुझ से मिलता है वो पीरा में दूब रहा होता है आज कर्द की वज़े से बारा हजार किसानों ने आत्महत्या की हैं इनके शासन में बारा हजार किसानों ने आत्महत्या की किसान को उपज कादान नहीं मिला किसान को भीज और खाद समय पे नहीं मिली देश भर से जब किसान पैदल दिल ली आया हजारों की तादाद में पंजाब के किसान आए उत्तर प्रदेश के आए महराश्च के आए मध्य प्रदेश के आए राजिस्थान के आए और उन्होंने सिर्फ एक चीज़ मंगी कि प्रधान मंतरी महोदय अपने आली शान बंगले से निकल कर पाँच मिनत का समय उन्हें दे देते ताकि उनकी समस्याओं की सुनवाई होती लेकिन प्रधान मंतरी जी इतने व्यस्थ है कि हजारों की तादाद में जो खिसान अपने पाँपे च्छाने बनाकर पैदा लाए उनसे मिनने के लिए प्रधान मंतरी जी ने पांच मिनट का समय नहीं निकाला प्रधान मंतरी जी अमेरिका घूमाए वहाँ अबामा जी से गले लग गए जापान चले गए धोल बजाए वहाँ अफरीका गए यॉरोप गए जिस द अपने ही सामसदियत शेत्र में वारा नसी में एक भी गरीब परिवार एक भी किसान के घर नहीं गए एक भी किसान से हाल चाल नहीं पूछी ये नहीं पूछा कि आप अपना गुजारा कैसे कर रहे हैं मोट बंदी से इन्होंने आपको परिशान किया आप से कहा कि आप अपनी देश भत्ती दिखाईए और दुनिया भर का काला धन देश में वापिस आजाएगा सच्चाई क्या हुई एक भी रुप्या वापिस नहीं आया आप परिशान हुए आपके साथ कतारों में एक भी भाजप्पा का नेता नहीं खड़ा हुआ एक भी अमीर उद्योग पती खड़ा नहीं हुआ सिर्फ एक नेता खड़ा हुआ था राहुल गांधी और जब वो नेता आपके साथ कंदे से कंदे मिलाकर आपकी मुसीबतों में आपके साथ खड़ा रहा तब भाजप्पा के नेताओं ने उनका मज़ा कुड़ाया यहीं हालात हैं इनकी लेकिन यह कोई नई बात नहीं है इनके जूटों का जो सिल्सिला है यह बहुत पुराना सिल्सिला है जब पूरा पंजब आजादी की लाई लड़ रहा था तो इनके RSS के लोग इनके RSS के लोग अंग्रेजों की चमचा गिरी कर रहे थी कभी लड़े नहीं आजादी की लड़ाई में पंजब ना हिंदू ना मुसल्मान है पंजब जी ए गुरूओं के नाम है आपकी जो धरती है वो हमेशा गुरूओं के नाम जी है अगर गुरू गरन्ट सहाब को पंजब से जुदा किया तो पंजब की आत्मा चली जाएगी इनही के साथीों ने इनही के साथीों ने अपने राजने तक लाब के लिए अपने वोटों को बटोरने के लिए गुरु गरंट साहब का निरादर किया आपने खुद ये देखा बाबा नानक ने तेरा तेरा तोला सर्बत का भला बोला और इन्हों ने अपने साथियों के साथ सिर्फ मेरा मेरा बोला शुरू से सिर्फ मेरा मेरा बोला जो सरकार इस लोग तंत्र में जनता के लिए होनी चाहिए उस सरकार को इन्होंने तमाम माफियाओं को सौप दिया भू माफिया, रेट माफिया, शराब माफिया और ट्रांस्पोर्ट माफिया को सौपा इनके शासंकाल में जनता की आवाज नहीं सुनी गई जनता की तीरी दर तीरी बरबाद हुई है आपको नकारा गया देश के किसान को पंजाब के किसान को नकारा गया और नकारते वक्त आपको दबाते वक्त आपको परिशान करते वक्त हमेशा इनका जूटा प्रचार चलता रहा आज भी आप टीवी देखेंगे कभी कहते हैं कि बिजली की बिल पे तलवार मारी तो कभी कहते हैं कि कोई और बड़ी उपलबडी कर ली बहुत विकास कर लिया किसान बहुत खुशाल हो गया लेकिन सरासर जूट कहते हैं आज अगर पंजाब चिट्टा के वज़े से तडप रहा है तो ये इनी की सरकारों की बड़ालत हैं मेरे भाई राहुल गान्दी जी ने ये मुद्दा तब उठाया जब किसी और की हिम्मत नहीं थी इस मुद्दे को उठाने की जब वो पंजाब आए और उन्होंने ये बात कही तो इन्होंने तमाम उनके बारे में खलत चीज़े बोली लेकिन राहुल जी न उठाने की राजनीती नहीं है अगर कोई समस्या है आपके प्रदेश में तो उसको उठाने की राजनीती नहीं है इसलिए इस चुनाओं के लिए आप बहुत ध्यान से बहुत जिम्मेदारी से सोचिए कौन सी पार्टी आपके सामने कैसा संदेश लाती है कौन सी पार्टी आपके सामने कौन सी घोशना कर रही है जो नेता आपके सामने मंच पे बैठे है चाए मैं हूँ चाए अमरिंदर सिंग जी हूँ सिद्दू जी हूँ कोई भी नेता जो आपके सामने मंच पे बैठा है हम सब को बनाने वाले आप है सचाई ये है सचाई यह है कि लोग तंत्र में आपकी शक्ती सबसे बड़ी शक्ती है लोग तंत्र में भारत देरिश में किसी भी नेता से बड़ाव किसी भी नेता से महत्वपून किसी भी नेता से मजबूत जनता है और इसी को लोग तंत्र कहते हैं लोकतंत्र का मतलब है आपकी शक्ति आपके हातों में रहनी चाहिए लोकतंत्र का मतलब है कि आपको गुमराह करके जूटे प्रचार करके आपको तबाह करके आपके प्रदेश को मफ्याओं को सोपके कोई आगे नहीं भरना चाहिए आपको सब्ग सिखाना चाहिए इने कि आप सच्चारी को देख रहे हैं आप जागरुक बन गए हैं आप अपनी भलाई चाहते हैं और आप हम सब नेताओं को सिख़ाइए आप सब नेताओं से पुछिए कि आपके लिए क्या करने जा रहे हैं आपके सामने आकर, तमाम फिजूल की बातों को करने का कोई मतलब नहीं है, आपके सामने जो नेता है, चाए कितना भी बड़ा हो, चाए देश का प्रधान मंत्री नहो, वो आपको बताए, कि आपके लिए क्या किया है उसने, और क्या करने जा रहा है, यही सची राजनीती है और इसलिए मैं आपको बतना चाहती हूँ, कि कॉंग्रेस पार्टी ने इस जुनाओं में एक ऐसा घोशना पत्र बनाया है, जिसके लिए राहुल जी ने दिगज नेताओं को देश भर में भेजा, राहुल जी ने उनसे कहा, कि मैं आपकी आवाज नहीं मानता हूँ, मैं जानना चाहता हूँ, कि जनता की क्या आवाज है, किसानों से मिलिए, उनसे पूछिए, कि उनको क्या चाहिए, हम उनके लिए क्या कर सकते हैं, नौजवानों से मिलिए, नौजवानों से पूछिए, हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, महिलाओं से मिलिए, महिलाओं से करने के बार कांग्रिस ने एक गोशना पत्र निकाला है उस गोशना पत्र में कांग्रिस ने कहा है कि हर गरीब परिवार को 72,000 रुटैस साल आना सरकार देगी जब ये योजना बनाई गई तो राहुल जी ने पूर वृत मंत्रियों से कहा कि देखिए जनता को बहुत जूट बोला गया है पांच सालों से जनता परिशान है जनता को वादा किया था भाज़ अपाने कि 15 लाक रुपए उनके खातों में जाएंगे वो वादा खोकला निकला मैं कोई खोकला वादा नहीं करना चाहता उन्होंने कहा आप जाच करिये असलियत क्या है सच्चाई क्या है सरकार अगर गरीब परिवारों को पैसा देना चाहे तो कितने पैसे दे सकती है तो वृत मंत्रियों ने पूरी तरे से जाच की और उन्होंने कहा कि अगर सरकार करीबों को पैसा देना चाहे तो 72 हजार रुपए साल आ ना दे सकती है जब ये ग्योजना की कॉंग्रिस में तब भाजपा के बड़े बड़े नेताओं ने क्या कहा ये भी सुन लेजिए उन्होंने कहा कि देश में इस ग्योजना के लिए पैसे नहीं है अर्थ व्यवस्ता में पैसे नहीं है राहुल जी ने उनसे पूछा अगर गरीबों और किसानों के लिए पैसे नहीं है तो बताईए आपने बड़े बड़े उद्योग पतियों के पाथ सौपचास हजार क्रोर रुपे इन पाथ सालों में कैसे बक्ष दिये कैसे कर्द माफ किये कोई जबाब नहीं आता बेहनों और भाईयों क्योंकि कोई जबाब नहीं है ये सरकार सिर्फ बड़े बड़े उद्योग पतियों के लिए चलाई गई है आपको मलम है कि आपकी जो किसान दीमा ली जाती है हर महीने आप से उस किसान बीमा से बड़े बड़े उड्योग पतियों के दस हजार क्रोर रुपे का फाइदा हुआ है दस हजार क्रोर रुपे का फाइदा आपकी किसान बीमा से बड़े बड़े उड्योग पतियों का हुआ और जब आप पत्ती आई जब आपके खेतों का नुकसान हुआ तब आपने कभी ये भीमा के पैसे नहीं देखे यही असलियत है इस सरकार की जब कॉंग्रेस पार्टी ने कहा कि किसानों के कर्द माफ किये जाएंगे तब भी उन्होंने कहा कि पैसे नहीं है इसके लिए मज़ा कुराया लेकिन आपने खुद अपने प्रदेश में देखा है और जहां हमारी सरकारे आई मध्यप्रदेश, चातिस गर्व राजस्तान में आपने खुद देखा कि मात्र तीन दिनों में कर्द माफ होने शुरू हुए जैसे गरीब परिवारों के लिए कॉंग्रेस पार्टी ने नियाए की योजना बनाई है जिसके तहेत आपको 72,000 रुपे सालाना मिलेंगे उसी तरह से नौजवानों के लिए भी कई योजना हैं नौजवानों के रोजगार के लिए सबसे पहले कॉंग्रेस ने घोशित किया है कि जो 24,000,000 सरकारी रोजगार खाली पड़े हैं उन्हें एक साल के अंदर-अंदर अगले साल के मार्च के महीने तक भरवाया जाएगा कॉंग्रेस पार्टी ने ये भी कोई नौजवान अपना कारोबार शुरू करना चाहे तो तीन सालों के लिए कोई भी पर्मिट और कोई भी पर्मिशन की ज़रूरत नहीं होगी कि सरकार उस नौजवान को पूरी तने से मजबूत बनाएगी कि अगर उस नौजवान के कारोबार से रोजगार बने तो जतने रोजगार बनेंगे उतने अतना ही कम टैक्स, उस कारोबार पर लगाया जाएगा जो छोटे उद्योग पती और दुकानदार जी एस्टी से तरस्त और परिशान है उनके लिए कांग्रिस ने खास क्या गोशना की है कि जी एस्टी को सरल बनाया जाएगा एक ही सरल टैक्स होगी आज स्थिती यह है कि किसी भी दुकानदार से पूछे तो वो कहेंगे कि अगर एक चीज एक वस्टर भी बेचना पड़े तो उसकी कड़ाई की अलग जी एस्टी उसके धागे की अलग जी एस्टी उसकी सिलाई की अलग जी एस्टी और उसकी कपड़े की अलग जी एस्टी लगती है इस उलजन और इस परिशानी से तमाम कारोबार बंद हुए हैं तमाम दुकाने बंद हुए हैं नोट बंदी और जी एस्टी से जिस तरह आपके पाओं पर कुलाडी मारी उस तरह शाइब किसी सरकार ने आपको परिशान नहीं किया होगा इसलिए कॉंग्रिस इस परिशानी को समझते हुए और पहचानते हुए आपको मजबूत बनाना चाहती है और एक सलन जी एस्टी बनाना चाहती है मेरी बैनों के लिए 33% आरक्षन संसद में होगा इसके जरिये जो हमारी समझ जाएं है जो महिलाओं की आवाज है वो संसद में ठीक तरे से उठेगी बच्चों की शिक्षा के लिए बारवी तक सरकारी पाथशालाओं में मुफ्त शिक्षा मिलेगी और हस्पतालों में सरकारी हस्पतालों में जाँच और चिकित्सा मुफ्त में मिलेगी ऐसी तमाम योजनाएं हैं किसान भाईयों और बेहनों के लिए भी एक अलग बजट बनेगी इस अलग बजट के द्वारा आपको हर साल ये बतायाग जाएगा कि आपके लिए कितना खर्चा जाएगा कौनसी योजनाओं में जाएगा किस तरह से सरकार उन योजनाओं को सफल बनाएगी हर डिस्ट्रिक्ट में फूट पाक बनाने की उमीद है हमारी ताकि आपकी उपज सीधी देश की बाजारों से जुड़ जाएगी ताकि आपको आपकी उपज का दाम अपने ही खेतर में मिले इस तरह से तमाम योजनाओं हैं जो हमारे घोशना पत्र में है और मैं आपसे आग्रे करना चाहती हूँ कि आप घोशना पत्र को पढ़िए क्योंकि ये चुनाओं जो हैं बहुत महत्वपूर्ण है ये हमारे देश को बचाने का चुनाओं है हमारे लोक कंत्र को बचाने का चुनाओ है एक ऐसी सरकार को शिकस्त देने का चुनाओ है जिसने आपकी आवाज सिर्फ सुनी नहीं लेकिन आपकी आवाज को दबाने की कोशिश की है अपने आपको देश भक्त कहके तमाम देशवासियों को देश द्रोही कहते हैं मैं उत्तर प्रदेश में एक अध्यापिका से मिली जो अपने वेतन के लिए प्रदर्शन करने गई और उसको पीटा गया जेल में डाला गया और उन पर देश द्रोही का कानून लगाया गया क्योंकि अपने अधिकारों की मांग करने की हिम्मत हुई उनमे ये लोगतंतर है बेहनों और भाईयों आपके अधिकार आपकी शक्ती है आपके अधिकार आपकी हिम्मत है आपको दबाने की हिम्मत किसी भी सरकार में नहीं होनी चाहिए और ये सबक मैं जानती हूँ कि इस चुनाओं में आप भाजपा और उनके सहीयोगईों को पूरी तर्य से सिखाने वाले हैं राजा वारिंग जी यूज कॉंग्रेस में होते थे जहां उन्होंने बहुत प्रगती शील कारिक किये एक मजबूत उमीद्वार हैं एक सचे राज देता हैं जो आपके लिए दिन ग्राप एक करके आपके प्रती समर्पित रहेंगे इनके हाथ मजबूत करके कॉंग्रेस पार्टी को एक बार फिर केंडर में स्थापित करके आप अपने भविश्यों को मजबूत बनाएंगे आप अपने देश अपने प्रदेश को और भी मजबूत बनाएंगे अपने बच्चों के अपनी अगली पीरी के लिए इस चुनाव में आप अपना वोट दीजिए जो पीरियां बरबाद हुई हैं उन पीरियों को बचाने के लिए आगे वाली पीरियों को मजबूत बनाने के लिए अपना वोट दीजिए कॉंग्रेस पार्टी को भारी से भारी वहुमत से जिता कर देश और पंजाब को एक बार फिर उसी रास्ते पे लाईए जिस रास्ते से आपका पूरी तरह से विकास हो आप सब को बहुत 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 धन्यवाद जैन कि पंजाब देवित मंत्री सर्दार मंत्री सिंग बादल वनो सारे ही आए होए शेहन दा ते मेरे आले अले आए हलकियां पहूं आए होए मेरे साथ यां रते देव तो तनुआ दिया है तेले नाल माल श्रिमती प्रेंग के आखा विशी ता पंजाब दीए गुरूओं भी करती उते पेली और लिए बारद भारं लेई मैं विए सी देव तो तनुआ दिया है